हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Girish Kharat है, मैं एक actor हूँ। Welcome to JoinFilms. ये कमरा किसका है?
ये ये मेरा और नील का कमरा है।
चलो तलाशी लो। इसका फैसला तो अब कोर्ट करेगा, लेकिन फिलहाल ये सबूत आपके खिलाफ है, इसलिए हमने नीलकंठ ध्यानी को रिहा कर दिया है।
जब भी कभी आपके मन में actor बनने का ख्याल आता है तो उत्साह आता है, लेकिन उत्साह के साथ साथ डर भी लगता है। जब कभी भी आप मुंबई जाने के बारे में सोचते हैं, बॉलीवुड में काम करने के बारे में सोचते हैं, तो कॉन्फिडेंस आता है कि बड़ा मजा आ जाएगा अगर हम इस करियर में चले गए तो, लेकिन उसके साथ ही डर भी बड़ा होता जाता है। ऐसा नहीं है कि ये सबके साथ नहीं होता, सबके साथ होता है, लेकिन कौन इस डर के पार निकल जाता है और बॉलीवुड में आ जाता है, उन लोगों से मिलवाने वाला हूं आज के फिल्मी फंडे में। Hello friends, welcome to Filmy Funday, Join Films Academy, the practical film school. मैं हूं आपका अपना virendra rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google join films YouTube channel. आज मेरे साथ एक ऐसे actor हैं जो कुछ दिनों पहले तक, कुछ महीनों पहले तक आपके जैसे ही थे, एक दूसरे शहर में थे, डरे हुए थे, लेकिन चाहते थे कि वो बॉलीवुड में करियर बनाए, लेकिन उसके बाद भी कुछ राह नहीं मिल रही थी। लेकिन उन्होंने एक्शन लिया और उसके बाद आज वो मेरे साथ बैठे हैं एक actor के तौर पे। तो क्या किया उन्होंने ऐसा कि जब वो अपने शहर में थे तो सिर्फ सोच रहे थे, लेकिन आज हकीकत में एक actor के रूप में, एक ऐसे आर्टिस्ट के रूप में जिसके लिए मैं JoinFilms में आपका लिए इंटरव्यू ले रहा हूं, उसके साथ साथ वो खड़े हुए हैं। Hello Girish, welcome to Join Films.
Hello, thank you sir, thank you very much.
Girish, normally ये सवाल बहुत सारे इंटरव्यू पूछते हैं, कैसा लग रहा है यहां पे बैठ के?
<laughs> Sir ये आ, सबका एक ड्रीम होता है कि वीरेंद्र सर के साथ में बाद में बैठ के उनसे वार्तालाप किया जाए।
हाँ।
तो आज मुझे ये महसूस हो रहा है कि मैं एक मेरा जो ड्रीम था वो आज मेरा पूरा हो रहा है, जो आपके बाजू में बैठा हूँ मैं।
ओके, और आपका ड्रीम ये भी पूरा हुआ कि आप actor बन गए।
हाँ, ये ड्रीम तो मेरा बहुत पहले था, मतलब आ, जब से मैं कॉलेज कंप्लीट करने के बाद आ, जब भी मैं सोच रहा था कि आ, मुझे कुछ करना है करना है, मगर कुछ ऐसी फैमिली प्रॉब्लम्स और ऐसा कोई रास्ता नहीं मिल रहा था मुझे कि कुछ किया जाए। उसके बाद में बहुत साल, करीब करीब पंद्रह साल निकल गए आ, ये सोच, तो वो जो सोच है वो कहीं ना कहीं दब गई थी।
हम्म
और उसके बाद में आ, एक JoinFilms एक जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पे मैं सर्च कर रहा था, मतलब जब लॉकडाउन हुआ था मार्च महीने में, तब मैं आ, और उस टाइम पे बहुत आ, तीन महीने का मुझे टाइम मिला अपने आप को जानने का कि मैं क्या कर सकता हूँ।
हम्म
और जो तीन महीना मैं घर पे था उस टाइम पे आ, मैं सोच रहा था क्या करे क्या करे, तो बस ऐसे ही यूट्यूब चैनल में सर्च कर रहा था। तो उस वक्त ये JoinFilms जो यूट्यूब चैनल है वो मैंने सर्च किया और आ, सर आपके वीडियोस मैंने बहुत सारे देखे। बहुत करीब करीब मैं उस टाइम पे मैं अगर बोलूँ तो चालीस से पचास video आपके मैंने देख लिए।
ओके,
उस दौरान मैं लॉकडाउन में मैं वीडियोस बना के फेसबुक में सोशल मीडिया पे डाल रहा था और मेरे जो ग्रुप सर्कल है, जो मेरे पुराने कॉरपोरेट ग्रुप सर्कल और पर्सनल ग्रुप सर्कल, वो मुझे बोल तो रहे थे कि गिरीश यार तू अच्छा कर रहा है, मतलब तू कर रहा है, तेरे को आगे जाना चाहिए, आगे जाना चाहिए।
हम्म हम्म
तो फिर आ, आपके सर वीडियोस मैंने 40-50 वीडियो देखे, तो आपका जो समझाने का जो तरीका था और वो सब वो मुझे बहुत अच्छा लगा।
हम्म।
तो उसके बाद में फिर आपके टीम मेंबर से आ, मैंने कांटेक्ट किया कि मुझे JoinFilms ज्वाइन करना है। और उसी दौरान आ, जो आपका जो ऑनलाइन बैचेस जो है वो स्टार्ट हुआ था।
हम्म हाँ, उस टाइम स्टार्ट हुआ।
उस टाइम भी जो फर्स्ट था, मतलब JoinFilms एकेडमी ने फर्स्ट टाइम वो लॉन्च किया था जो online classes, उस टाइम पे मतलब कुछ आ, ऐसा इस तरह का नहीं था।
right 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 इस तरह का नहीं था।
फिर बाद में मैंने JoinFilms के तीन महीने का आ, पहले स्टार्टिंग में मैंने ऑनलाइन कोर्स लिया, जो वीडियो कोर्स जो है वो लिया।
हम्म वीडियो कोर्स जो है आलोक चटक। हम्म
और उसके दौरान फिर आपकी टीम की तरफ से मुझे कॉल आया था, तो उसी टाइम पे आपके भी वीडियो ऑनलाइन जब आप जो ऑनलाइन आते हैं, लाइव लाइव जब आते हैं, तो उसमें आपने किया था कि मैं एक online classes, practical camera classes में स्टार्ट कर रहा हूँ।
हम्म लाइव जब आता हूँ शुरू कर रहा हूँ।
तो तुरंत ही मैंने टीम से बात करके तुरंत ही विद इन मतलब हाफ एन आवर मैंने फ़ोन करके वो ज्वाइन कर लिया और फिर बाद में जर्नी स्टार्ट हुई।
ओके, तो वो तो एक अलग ही एक्सपीरियंस था, क्योंकि मेरे लिए भी नई चीज़ थी कि हम लोग ऑनलाइन जा रहे थे लाइव क्लासेस में, तो और ये लोग भी काफ़ी डरे हुए थे कि ऑनलाइन सीख सकते हैं कि नहीं सीख सकते हैं, लेकिन पूरे बैच ने बहुत अच्छा किया और आज तकरीबन सभी लोग काम भी कर रहे हैं, उस सभी लोग काम कर रहे हैं।
सभी लोग काम कर रहे हैं सर, सभी लोग कर रहे हैं।
और ये देखिए क्या होता है, लॉकडाउन में भी आप चाहें तो अपने सपनों को ना अनलॉक कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसका भी बेनिफिट ले लें। तो इन्होंने वही किया, उसका बेनिफिट लिया, एक्शन लिया, ज़्यादा सोचा नहीं, क्योंकि जब ज़्यादा सोचते हैं ना तो हमारे फैसले कमज़ोर हो जाते हैं, है ना।
कमज़ोर हो जाते हैं।
तो आपने एक्शन लिया, फिर आपने acting तो सीख ली, वो तो एक टर्म पूरा हो गया, क्लास पूरी हो गई, और उसमें मैं अप्रोचेज वगैरह बताता ही हूँ कि कैसे करना है, कहाँ जाना है, क्या करना है।
हाँ।
फिर जब आप अपने हकीकत पे उसने चलना शुरू किया और मुंबई आ गए एक्शन लेके कि चलो मुंबई चलना है, फिर जर्नी कैसी रही?
हाँ। जैसे जब भी मैं मुंबई आया तो जैसे मुझे क्लास में सिखाया गया था अप्रोचिंग और वो सब कुछ जो सिखाया गया था, और अपने आप को कैसे मेंटेन रखना है और प्रैक्टिस जो है अप्रोचिंग का, वो मैं मेरे दिमाग में तो जहन में तो था ही। और जैसे ही मैं मुंबई 10 तारीख को, 10 अगस्त को मैं मुंबई में आया और 12 तारीख को मैंने स्टार्ट कर दिया, मैं काम करना स्टार्ट कर दिया।
हम्म काम करना। और ये भी बता दूं कि 10 अगस्त को आएंगे, लेकिन मैं पहली बार मिलने आया हूं मुझसे <laughs> तो मैं चाहता हूं मेरे स्टूडेंट इतने बिजी हो जाएं कि मैं उनको इंटरव्यू के लिए ही बुलाऊं बस।
नहीं सर, एक्चुअली उसमें ऐसा था, 10 तारीख को मैं आया, ठीक है, मैं जब ट्रेन में बैठा तो जहन में ये था कि आ, मेरे पास टाइम नहीं।
हाँ
उसके पहले एक वाकया सुनाना चाहूँगा सर कि जब भी मैं ये क्लास ज्वाइन करने वाला था उस टाइम पे शायद आपको सर याद होगा कि मुझे एक डाउट था, वो डाउट क्लियर करने के लिए मैंने तीन दिन वेट किया आपसे बात करने के लिए।
जी। हम्म हम्म
तीन दिन से आपसे बात नहीं हो रही थी, मुझे एक डाउट क्लियर करना था।
हम्म
तो वो डाउट में मैं फिर मेरा डाउट ये था कि सर मेरा जो अभी एज है, ठीक है, वो लेट फोर्टीज़ में और जॉब भी में था मैं, और और वो जॉब में मतलब करीब करीब मैं दस साल से वो जॉब कर रहा था।
हम्म और जॉब में भी थे। हाँ। राइट।
तो क्या मैं ये एज पे मुझे काम मिलेगा, इंडस्ट्री में मुझे एंट्री मिलेगी?
हम्म।
तब वीरेंद्र सर ने मुझे दस मिनट जो समझाया, वो दस मिनट समझाने के बाद मैंने तुरंत ही फैसला कर लिया कि मुझे ज्वाइन करना है और फिर मैंने काम कर दिया। रोज़ मेरा सर प्रैक्टिस था कि मैं रोज़ दस एड्रेस लूँ, दस एड्रेस में शाम तक पूरा हो ना हो वो दूसरी बात है, मगर वो दस एड्रेस लेके मैं छः या सात छः या सात एड्रेस पे मैं जाके इंटरव्यू दे के आता था।
हम्म। निकल जाओ।
प्लस दूसरा मुझे वो वहाँ पे ऑफिस जाते जाते ये भी पता चला कि एक दूसरा भी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है कोऑर्डिनेटर।
हम्म।
तो वो भी मुझे पता है, तो कोऑर्डिनेटर से भी मैंने कांटेक्ट करना चालू किया। तो जैसे मैं बारह तारीख से आया और अभी जैसे कि मुझे एक महीना होने को आया, एक महीने में करीब करीब मैं तीस से चालीस कोऑर्डिनेटर को या सात से आठ कास्टिंग डायरेक्टर को मैं इतनी जान पहचान हो चुकी है कि मैं ये बोल सकता हूँ कि भाई काम निकालो काम निकालो।
काम निकालो आप काम निकालो। अभी तक कितने प्रोजेक्ट कर लिए आपने?
अभी सर मैंने टोटल पांच प्रोजेक्ट कर लिए। उसमें एक गुजराती मूवी है जो मैंने अहमदाबाद में किया था, वो पहले कर लिया था।
कौन कौन से? पहले ही कर ली थी वो तो आपने। हाँ, वो तो काफ़ी पहले।
इसके बाद में मैंने दो तीन सीरियल किया, राधा कृष्ण किया, भीमराव अंबेडकर किया, जय माँ वैष्णो देवी एक वेब सीरीज़ है रामानंद सागर प्रोडक्शन की, उनका मैंने किया।
हम्म हम्म। हम्म।
उसके बाद में अभी जी टीवी पे जो एक सीरियल आता है कुर्बान हुआ, साढ़े दस को आता है मंडे टू फ्राइडे, उसमें मैं कैरेक्टर रोल कर रहा हूँ।
हम्म।
उसका ऑलरेडी मेरा छः एपिसोड का शूट हो गया है, तीन एपिसोड टेलीकास्ट हो गए, बाकी के तीन से चार एपिसोड अभी आने बाकी हैं।
हम्म आ जाएंगे। हम्म, और क्या क्या काम आना बाकी है?
अभी सर मेरा दो हिंदी सीरियल अभी उसमें बात चल रही है और एक मराठी सीरियल का बात चल रहा है जो अभी अब करीब करीब मतलब ये मंथ के एंड में या उसमें स्टार्ट होने वाला है।
ओके। हम्म। वेरी गुड। तो अब जब जॉब छोड़ा था और इस करियर को प्लान किया था आपने, फिर आपने एक्शन लिया, मैंने कितना भी समझाया होगा मैं जानता हूं, फिर भी थोड़ा बहुत डर तो रह गया होगा, है ना? और आसपास के जो लोग होते हैं वो डर और बढ़ा देते हैं, है ना?
थोड़ा हाँ बहुत ज़्यादा बढ़ाते थे सर।
बढ़ा। लेकिन आज जब वो आपको देखते हैं, आपके करीब के लोग या आपके परिवार के या दोस्त के लोग, आप कैसा फील करते हैं?
हाँ, तो जैसे ही टेलीकास्ट होने वाला था, मम्मी को मैंने फ़ोन किया तो मम्मी तो इतनी खुश हो गई कि मतलब मुझसे बात करते करते उनके आंसू निकल आए, वो बोल नहीं पाई थी।
हम्म। हम्म।
मैं भी थोड़ा इमोशनल हो गया था क्योंकि जब मैं घर से निकला था सर तब मैंने मम्मी को बोला था, और ये जब डिसीज़न लेने के मुंबई आने का डिसीज़न जब मैंने लिया तब मैंने घर पे आ, मम्मी से पहले परमिशन लिया, क्योंकि जब मैं जॉब कर रहा था, दस साल से जॉब कर रहा था, वो छोड़ना और इसके बाद में मुझे नहीं पता था कि बॉलीवुड में या टीवी इंडस्ट्री में मुझे एंट्री मिलेगा नहीं मिलेगा, बट जो भाई मैंने JoinFilms एकेडमी में जो सीखा था, जो मुझे मोटिवेशन जो दिया था कि क्या कैसे कार काम करना है, कैसे अप्रोच करना है, वो बस वो जहन में लेके मैं निकला था।
हम्म।
और मम्मी को मैंने बोला था सिर्फ मुझे आप एक साल दे दीजिए, एक साल देने के बाद अगर एक साल में अगर कुछ नहीं हुआ तो गिरीश वापस आ जाएगा और आप जैसे बोलोगे वैसा होगा, अभी जो मुझे करना है वो मुझे आप करने दो। मम्मी ने भी परमिशन दिया। मेरा एक फैमिली में छोटा भाई है, छोटा भाई ने भी बोला कि नहीं भाई आप जाओ, मैं बैठा हूँ। तो बस वो फैमिली का जो मुझे मोटिवेशन मिला, सपोर्ट जो मिला, उसके बाद में मैं मुंबई आया और अप्रोचिंग किया।
सपोर्ट, हाँ। हम्म
और आज मुझे विश्वास नहीं हो रहा है सर कि एक महीना हुआ, एक महीना में मैं जी टीवी का एक एक सीरियल कर रहा हूँ और आगे की दो सीरियल मेरी आ, मतलब लाइन में है जो फाइनल डिस्कशन बाकी है।
हम्म हम्म
तो अभी भी मुझे विश्वास नहीं हो रहा है सर।
ओके, नहीं विश्वास हो जाना चाहिए, बल्कि अब तो विश्वास ये हो जाना चाहिए कि जो सोचा था वो हो सकता था, वो हो सकता था।
हाँ हो सकता
होता क्या है ना कि कहीं ना कहीं गिरीश, आपको जब कोई डाउट आया, आपने मुझसे डिस्कस किया, तो मैं इंडस्ट्री को जानता हूं, समझता हूं। होता क्या है, नॉर्मली हम ना अपने आसपास के लोगों से पूछते हैं, वो तो इंडस्ट्री को जानते नहीं है, तो वो बेचारे क्योंकि नॉलेज नहीं है इसलिए ऐसी बातें करते हैं जिससे हम डर जाते हैं।
हाँ जानते नहीं है। यस
तो अगर सही लोगों से सही बात पूछी जाए तो आपको हमेशा उसका फायदा ही मिलता है। अब जब आप काम कर रहे हैं, और मैं कई जगह बड़ा फख्र से कहता भी हूं कि बहुत सारे लोगों की मैंने नौकरी छुड़ाई है, तो उसमें से एक ये भी है कि जिनकी नौकरी छुड़ाई है, तो जो लोग इस असमंजस में हैं, इस कंफ्यूजन में हैं गिरीश, कि मैं मिड एज में आ गया हूं, मेरा लुक उतना आ, बोलते हैं ना अप मार्केट रिच लुक नहीं है, और मेरा जॉब भी है, फैमिली भी है, तो वो डरे हुए होते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
आज आप इस जगह पे बैठ के जहां पे आपको एक महीने के अंदर ही काम मिलना शुरू हो गया, उसके लिए आप उनको क्या बोलना चाहोगे कि उनको क्या ध्यान रखना चाहिए, क्यों अपने सपनों पर भरोसा करना चाहिए?
मैं तो आ, यही कहना चाहूँगा कि जो भी आ, लोग ये सोचते हैं कि मुझे कुछ करना है, वो आ, इतना जो मिड एज में जो भी अभी लोग सोच रहे हैं कि हम मुझे करना है, मगर वो कुछ कर नहीं पाते। क्यों कि मैं भी वो दौर से गुजर चुका हूँ, मेरे भी दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन थे, बहुत सारे क्वेश्चन थे कि ये एज पे आके मैं या क्या काम कर पाऊँगा, नहीं कर पाऊँगा। मगर मुझे क्लास में सिखाया गया था कि जो भी अगर आपको अप्रोच करना है, कुछ पूछना है, तो आप वो एक सही तरीके से और सही आदमी को अगर आप पूछेंगे तो आपको सही advice मिलेगा। मुझे भी बहुत लोगों ने, आजू बाजू वालों ने बोला भाई क्या कर रहा है तू अभी इतने एज में क्या, मतलब मेरे दोस्त लोग भी बोला अबे अभी तू मैनेजर बन गया, अभी अच्छा पोस्ट है, दस साल से काम कर रहा है, अभी ये छोड़ छाड़ के तू क्या करेगा वहाँ पे, तेरे को पता भी है कि तू अभी जितना तेरा सैलरी है उतना तेरे को वहाँ पे मिलेगा, महीने में मिलेगा नहीं मिलेगा कुछ पता नहीं। मगर जो मुझे क्लास में सिखाया गया था उस हिसाब से मैंने सोचा और मैंने उनकी बातों पे ध्यान ना दे के आपसे मैंने कंसर्न किया और जो आपने एकदम सही advice दिया सर, उससे मेरा पूरा थॉट चेंज हो गया और तुरंत ही मैंने डिसीजन लिया कि भाई मैं विद इन वन मंथ एक क्लास ज्वाइन जो कर दिया है और विद इन वन मंथ मैं मुंबई जाऊंगा और काम करूंगा।
वेरी गुड। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो आपकी पूरी जिंदगी ट्रांसफॉर्म हो गई एक सिर्फ डिसीजन से, एक डिसीजन से।
यस,
और अगर आप लोग भी डिसीजन लेते हो तो आपके साथ भी यही हो सकता है कि आप बस एक्शन ले लो, बाकी काम अपने आप हो जाएगा, क्योंकि वो डर जो है वो आपके सिर्फ जहन में, एक्चुअल में वो एग्जिस्ट नहीं करता। जैसे आप Girish आ गए तो काम मिल रहा है, आउटसाइडर है तो भी काम मिल रहा है, नॉर्मल लुक है तो भी काम मिल रहा है, इसमें ऐसी कोई बात नहीं।
नहीं कर मिल रहा है।
दूसरा एक और Girish, क्योंकि आप बहुत अच्छे रियल एग्जाम्पल हो, आप बहुत अच्छे से बता पाओगे। कई लोग सोचते हैं कि ऑनलाइन ना acting नहीं सीखी जा सकती, आपने रियल उसको एक्सपीरियंस किया है, है ना, तो आप उसको कैसे प्रेजेंट करना चाहोगे?
यस सर, जब ये लॉकडाउन का जो माहौल था और ये जो ऑनलाइन क्लासेस जो चालू हुए थे, मेरे हिसाब से अगर आपको सीखना है ना तो वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, आप कहीं से भी सीख सकते हैं। ऑनलाइन में आप, अब मुझे तो ये लगता है कि ऑनलाइन में आपको ये एनवायरनमेंट मिलता है, जैसे मतलब वो जो दौर था, ठीक है, कि आप घर पे बैठ के कंफर्टेबल माहौल में आप आ, पूरा स्टडी कर सकते हो और ऑनलाइन में जो भी सीखते हैं आप, और उसमें हाँ ठीक है, प्रैक्टिस सभी जगह ज़रूरी है, वो ऑफलाइन में भी ज़रूरी है, ऑनलाइन में भी ज़रूरी है। मगर अगर आप ऑनलाइन भी, भी सीखते हैं तो जैसे मैंने एक्सपीरियंस किया कि ऑनलाइन में सीखने से भी मुझे काम मैं कर सकता हूँ, मुझे काम मिल सकता है। बहुत सारे आ, आ, मतलब मार्केट में ऐसे व्यूज़ हैं कि ऑनलाइन सीखने से कुछ नहीं होता, ये सिर्फ टाइम पास है। आ, मैंने भी बहुत सुना है, मैंने भी बहुत लोगों से सुना है, एक्सपीरियंस भी किया है, मगर मैंने सीखा, मुझे लगा, मुझे जो सिखाया गया था ऑनलाइन में उस उसको मैंने प्रैक्टिस किया, वो कंटिन्यू किया और आज मैं काम कर रहा हूँ।
Thank you, thanks you a lot.
Thank you, thank you very much sir.
सबसे बड़ी बात यह है कि आज आप अपने ड्रीम प्रोफेशन को करके बहुत खुश हो। मैं उससे ज़्यादा भी खुश हूं, क्योंकि कोई भी मेंटर के लिए ये खुशी की बात होती है कि उसके जो स्टूडेंट्स हैं वो आगे बढ़ें, लाइफ में कामयाब हों, और Girish ने उस चीज़ को साबित किया। और भी बैच के सभी स्टूडेंट काम कर रहे हैं। मैं इंतजार में हूं कि कब उनका भी इंटरव्यू करूं जल्दी से, तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा, क्योंकि आप कहीं ना कहीं मेरे को बहुत खुशी दे रहे हो ये सब करके। Thanks a lot.
Thank you, thank you sir.
तो ये थे Girish, इनसे अगर आपने सीखा और समझा तो आज आपकी लाइफ चेंज होने वाली है। पहली बात ये कि सोचते रहने से कुछ नहीं होगा, होगा जब भी तो एक्शन लेने से ही होगा। ऑनलाइन का भ्रम है तो इस भ्रम को दूर करने का भी एक ही तरीका है कि ऑनलाइन करके देख लिया जाए। दूसरी बात, अगर सोच लिया है, डर लगेगा, डर लगना बड़ी बात नहीं है, लेकिन डर से डर जाना बहुत बड़ी बात है। उनको भी डर लगा, लेकिन वो मुंबई आ गए, कोशिश की और जो जो अप्रोचेस के तरीके बताए थे उस पर काम करना शुरू किया, देखिए काम मिलना शुरू हो गया। कहीं ये आउटसाइडर वाला, नेपोटिज्म वाला या बाकी चीजें नहीं आती। जिन लोगों के मन में भी ये सोच होती कि पता नहीं होगा नहीं होगा, हम इंडस्ट्री में किसी को जानते नहीं, एक्चुअली होता यह है कि वो डर के मारे फिर एक्शन ही नहीं लेते।
तो अगर आप भी वाकई कामयाब होना चाहते हैं, फिल्म इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, तो बिल्कुल इसी तरह से अप्रोच रखिए, आपको भी काम मिल सकता है। मेरा तो अपने आप में मिशन है JoinFilms का कि जितने भी कलाकार हैं उनको उनकी जगह दिला दूं, क्योंकि अगर उनको उनकी जगह मिल गई तो जिन कलाकारों को दबाया जाता है ये बात कह के कि बड़ी अनसर्टेनिटी है इस फील्ड में, कुछ भी नहीं रखा है, आउटसाइडर को काम मिलता, वो अपने आप ही मिट जाएंगी। Girish ने आज एक बहुत बड़ा काम किया है, ये बात से आपको इंस्पायर करके कि वाकई अगर दिल से चाहो, दिल से करो तो मंजिल जरूर मिलती है। इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये video वाकई बहुतों की जिंदगी बदल सकता है। ये आपकी जिम्मेदारी है, आज रिक्वेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। और लाइक जरूर कीजिएगा। Girish से आपने क्या सीखा वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगले video में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
Actor बनने का सबसे आसान तरीका अवार्ड विनिंग acting गुरु virendra rathore का best seller acting method switch on switch off acting method है। इस कोर्स से सीखकर आप भी कुछ ही दिनों में एक बेहतरीन actor बन सकते हैं, जिसे साबित करते हैं इसके अमेजिंग अमेजॉन और गूगल के ratings and reviews. Switch on switch off acting method अभी तक का सबसे सरल और प्रभावी मेथड है, जो आपके समय और महंगी फीस दोनों को बचाता है। Switch on switch off acting method course book आपको Amazon, Flipkart, join films website पर अवेलेबल है।
I can, I will join films someday.
मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।